सब्सक्राइब कीजिए नीचे दिए गए रेड बटन से और बाद में बेल आइकन दबाएं हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel career Gyan पर। एक बार फिर हम लेकर आए हैं आपके लिए वेडनेसडे यानी कि बुधवार 13 मार्च 2019 की 6 बड़ी सरकारी नौकरियों की अपडेट लेकर। जी हाँ दोस्तों, ये भर्तियाँ खास तौर से रेलवे में निकली है। रेलवे में यहाँ पर 1,42,648 से ज़्यादा खाली पद हैं, जिनके लिए कैंडिडेट से एप्लीकेशन फॉर्म मंगाए जा रहे हैं। ऑल इंडिया की ये वैकेंसीज है। सभी महिलाएं एवं पुरुष इन भर्तियों पर लास्ट डेट से पहले पहले अपनी एलिजिबिलिटी और चॉइस के अकॉर्डिंग आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि इन भर्तियों पर आवेदन करने के लिए क्या आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होना चाहिए, कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पर अवेलेबल है जिनके लिए आप अप्लाई कर सकते हो, कितनी एप्लीकेशन फ़ीस आपको कौन सी भर्ती के लिए जमा करानी है या फिर नहीं करानी है, क्या डेट्स हैं जिनसे पहले पहले आप आवेदन कर सकते हो और कैसे आवेदन कर सकते हो। इन सब चीज़ों की पूरी जानकारी के लिए बने रहिए इस वीडियो में अंत तक हमारे साथ। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इन भर्तियों की पूरी जानकारी। फर्स्ट नंबर की जॉब रेलवे रिक्रूटमेंट सेल के अंदर निकली है। पोस्ट का नाम है यहाँ पर group D level 1। Total number of vacancies 1,03,769 है, जिनके लिए कैंडिडेट से एप्लीकेशन फॉर्म मंगाए जा रहे हैं। बात अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की की जाए तो कैंडिडेट का कम से कम 10वीं क्लास पास होना जरूरी है, प्लस ITI भी पास होना जरूरी है किसी रिलेवेंट ट्रेड के अंदर। एज लिमिट यहाँ पर आपकी 18 साल मिनिमम और 33 साल मैक्सिमम रखी गई है। सैलरी आपको लेवल 1 से 7 के अकॉर्डिंग पे कर दी जाएगी। जी हाँ दोस्तों, लेवल 1 से 7 के बीच में आपको सैलरी यहाँ पर प्रोवाइड कराई जाएगी अगर आप इस भर्ती में रिक्रूट हो जाते हो। एप्लीकेशन फीस आप यहाँ पर इस भर्ती में कैटेगरी वाइज जमा करा सकते हो, जैसे कि UR और OBC category candidates के लिए 500 रुपये आवेदन शुल्क है। वहीं SC ST PWD और वुमेन कैंडिडेट्स के लिए केवल 250 रुपये आवेदन शुल्क है। ये आवेदन शुल्क आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग या फिर चालान फॉर्म के माध्यम से स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की किसी भी ब्रांच में जमा करा सकते हो। सिलेक्शन यहाँ पर आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट और फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट के माध्यम से किया जाएगा। डेट्स की अगर इस भर्ती की बात की जाए तो आवेदन करने की स्टार्टिंग डेट 12 मार्च 2019 है। वहीं आवेदन करने की लास्ट डेट 12 अप्रैल 2019 है। फीस आप 18 अप्रैल 2019 से पहले पहले जमा करा सकते हो। इसके बाद आपका एग्जाम सितंबर और अक्टूबर 2019 महीने के बीच में कंडक्ट कराया जाएगा। अब हम आपको बता दें कि कैसे आप इस भर्ती पर आवेदन कर सकते हो। तो सबसे पहले कैंडिडेट्स को रेलवे रिक्रूटमेंट सेल की ऑफिशियल वेबसाइट को लॉग ऑन कर लेना है, जो कि है www.rrbbhopal.gov.in। इस वेबसाइट को लॉग ऑन करने के बाद आपको इस भर्ती से रिलेटेड ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करना है। ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करने के बाद आपको पूरी डिटेल उसमें से रीड करनी है। पूरी डिटेल केयरफुली रीड करने के बाद आप सिंपली इस भर्ती पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। अब हम आपको सेकंड नंबर की जॉब के बारे में बता दें जो निकली है रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के अंदर। जी हाँ दोस्तों, RRB के अंदर सेकंड नंबर की जॉब निकली है, जहां पर पोस्ट के नाम है junior clerk cum typist, accounts clerk cum typist, Junior time keeper, trains clerk, commercial cum ticket clerk, traffic clerk cum typist, junior account assistant cum typist, senior time keeper, commercial apprentice और स्टेशन मास्टर। इन सभी पोस्ट के लिए NTPC की इन सभी पोस्ट के लिए यहाँ पर 35,277 खाली पद हैं, जिनके लिए कैंडिडेट से एप्लीकेशन फॉर्म मंगाए जा रहे हैं। बात अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की की जाए तो कैंडिडेट का कम से कम 12वीं क्लास पास होना जरूरी है किसी वेल रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड या फिर स्कूल से, या फिर ग्रेजुएट डिग्री पास होना जरूरी है किसी वेल रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी या फिर इंस्टीट्यूट से। एज लिमिट यहाँ पर आपकी 18 से 45 साल रखी गई है। सैलरी आपको रुपये 19,900 से 35,400 के बीच में प्रोवाइड करा दी जाएगी। एप्लीकेशन फीस इस भर्ती पर भी आप कैटेगरी वाइज जमा करा सकते हो, जैसे कि UR OBC male candidates के लिए रुपये 500 आवेदन शुल्क निर्धारित है। वहीं SC ST PWD और वुमेन कैंडिडेट्स के लिए केवल 250 रुपये आवेदन शुल्क है। यह आवेदन शुल्क आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग या फिर चालान फॉर्म के माध्यम से स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की किसी भी ब्रांच में जमा करा सकते हो। सिलेक्शन यहाँ पर आपका computer based test, medical test और इंटरव्यू के माध्यम से किया जाएगा। डेट की अगर इस भर्ती की बात की जाए तो आवेदन करने की स्टार्टिंग डेट 1 मार्च 2019 थी। वहीं बात अगर लास्ट डेट की की जाए तो वो 31 मार्च 2019 है। फीस आप 5 अप्रैल 2019 से पहले पहले जमा करा सकते हो। एप्लीकेशन फॉर्म का फाइनल सबमिशन आप 12 अप्रैल 2019 से पहले पहले कर सकते हो। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपका जून और सितंबर 2019 में, जी हाँ दोस्तों, इन दोनों महीनों के बीच में किसी भी डेट्स में आपका एग्जाम कंडक्ट कराया जा सकता है, जिसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। अब हम आपको बता दें कि कैसे आप इस भर्ती पर आवेदन कर सकते हो। तो सबसे पहले कैंडिडेट्स को रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट को लॉग ऑन कर लेना है, जो कि है www.indianrailway.gov.in। इस वेबसाइट पर जाकर आपको पर्टिकुलर रिक्रूटमेंट बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट को लॉग ऑन करना है। वहां पर जाकर आपको इस भर्ती से रिलेटेड ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करना है। ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करने के बाद आपको पूरी डिटेल उसमें से रीड करनी है। पूरी डिटेल केयरफुली रीड करने के बाद आप सिंपली इस भर्ती पर भी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। अब हम आपको थर्ड नंबर की जॉब के बारे में बता दें जो निकली है रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के अंदर। जी हाँ दोस्तों, थर्ड नंबर की जॉब भी रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के अंदर ही निकली है। यहाँ पर पोस्ट के नाम है पैरामेडिकल कैटेगरीज। पैरामेडिकल कैटेगरीज के बहुत सारे खाली पद हैं, जिनके लिए कैंडिडेट से एप्लीकेशन फॉर्म मंगाए जा रहे हैं। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पर 1937 है, जिन पर आप आवेदन कर सकते हो। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के रूप में कैंडिडेट का 10वीं या फिर 12वीं या फिर बीएससी का डिग्री होना जरूरी है या फिर कोई डिप्लोमा होना आवश्यक है इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए किसी रिलेवेंट ट्रेड के अंदर। एज लिमिट यहाँ पर आपकी 18 से 40 साल रखी गई है। सैलरी आपको लेवल 3 और 7 के अकॉर्डिंग पे कर दी जाएगी। एप्लीकेशन फीस यहाँ पर भी आप कैटेगरी वाइज जमा करा सकते हो, जैसे कि यूआर और ओबीसी कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए रुपये 500 आवेदन शुल्क निर्धारित है। वहीं SC ST PWD और वुमेन कैंडिडेट्स के लिए केवल 250 रुपये आवेदन शुल्क है। ये आवेदन शुल्क आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग या फिर चालान फॉर्म के माध्यम से स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की किसी भी ब्रांच में जमा करा सकते हो। सिलेक्शन यहाँ पर आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के आधार पर ही किया जाएगा। डेट्स की अगर इस भर्ती की बात की जाए तो आवेदन करने की स्टार्टिंग डेट 4 मार्च 2019 थी। वहीं बात अगर लास्ट डेट की की जाए तो वो 2 अप्रैल 2019 है।
एग्जाम आपका जून 2019 को कंडक्ट कराया जाएगा। अब हम आपको बता दें कि कैसे आप इस भर्ती पर आवेदन कर सकते हो। तो सबसे पहले कैंडिडेट्स को रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट को लॉग ऑन कर लेना है, जो कि है bhopal.rrbregonline.org। इस वेबसाइट को लॉग ऑन करने के बाद आपको इस भर्ती से रिलेटेड ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करना है। ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करने के बाद आपको पूरी डिटेल वन बाय वन करके उसमें से रीड कर लेनी है। पूरी डिटेल केयरफुली रीड करने के बाद आप सिंपली इस भर्ती पर भी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। अब हम आपको फोर्थ नंबर की जॉब के बारे में बता दें जो निकली है रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के अंदर। जी हाँ दोस्तों, फोर्थ नंबर की जॉब भी आरआरबी में निकली है। यहाँ पर पोस्ट के नाम है मिनिस्टीरियल एंड आइसोलेटेड। मिनिस्टीरियल और आइसोलेटेड कैटेगरीज के बहुत सारे खाली पद हैं जिनके लिए कैंडिडेट से एप्लीकेशन फॉर्म मंगाए जा रहे हैं। टोटल वैकेंसीज यहाँ पर 1665 है जिन पर आप आवेदन कर सकते हो। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के रूप में यहाँ पर भी कैंडिडेट का कम से कम 10वीं क्लास पास होना जरूरी है, या फिर 12वीं क्लास, या फिर कोई ग्रेजुएट डिग्री, या फिर पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री, या फिर कोई डिप्लोमा होना आवश्यक है इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए। एज लिमिट यहाँ पर आपके 18 से 45 साल रखी गई है। सैलरी आपको रुपये 19,900 से 47,600 पर मंथ के हिसाब से प्रोवाइड करा दी जाएगी। एप्लीकेशन फीस आप यहाँ पर भी कैटेगरी वाइज जमा करा सकते हो, जैसे कि SC, ST, PWD, EX serviceman और वुमेन कैंडिडेट्स के लिए रुपये 250 आवेदन शुल्क निर्धारित है। बाकी सब कैंडिडेट्स के लिए 500 रुपये आवेदन शुल्क है। ये आवेदन शुल्क आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग के माध्यम से जमा करा सकते हो। सिलेक्शन यहाँ पर भी आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के आधार पर किया जाएगा। डेट्स की अगर इस भर्ती की बात की जाए तो आवेदन करने की स्टार्टिंग डेट थी 8 मार्च 2019। वहीं बात अगर लास्ट डेट की की जाए तो वो 7 अप्रैल 2019 है। जी हाँ दोस्तों, 7 अप्रैल 2019 से पहले पहले आप इस भर्ती पर आवेदन कर सकते हो। अब हम आपको बता दें कि कैसे आप इस भर्ती पर आवेदन कर सकते हो। तो सबसे पहले कैंडिडेट को रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट को लॉग ऑन कर लेना है, जो कि www.indianrailways.gov.in या फिर www.rrcb.gov.in। इन वेबसाइट में से किसी एक वेबसाइट को लॉग ऑन करके आपको इस भर्ती से रिलेटेड ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करना है। ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करने के बाद आपको पूरी डिटेल उसमें से रीड कर लेनी है। पूरी डिटेल केयरफुली रीड करने के बाद आप सिंपली इस भर्ती पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। अब हम आपको फिफ्थ नंबर की जॉब के बारे में बता दें, ये रेलवे सेक्टर में नहीं है, ये निकली है बिहार टेक्निकल सर्विस कमीशन के अंदर। पोस्ट का नाम है यहाँ पर जूनियर इंजीनियर। टोटल वैकेंसी 6379 है जिन पर आप आवेदन कर सकते हो। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के रूप में इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए कैंडिडेट के पास डिप्लोमा होना चाहिए किसी रिलेवेंट सब्जेक्ट के अंदर। जी हाँ दोस्तों, किसी रिलेवेंट ट्रेड में आपके पास डिप्लोमा होना आवश्यक है इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए। एज लिमिट यहाँ पर आपकी 18 साल मिनिमम और 37 साल मैक्सिमम रखी गई है। सैलरी आपको रुपये 4600 ग्रेड पे के हिसाब से प्रोवाइड करा दी जाएगी। एप्लीकेशन फीस यहाँ पर भी आप कैटेगरी वाइज ही जमा करा सकते हो, जैसे कि जनरल और ओबीसी कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए 200 रुपये आवेदन शुल्क है। वहीं SC, ST, PH और वुमेन कैंडिडेट्स के लिए केवल 50 रुपये आवेदन शुल्क है। ये आवेदन शुल्क आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग के माध्यम से जमा करा सकते हो। सिलेक्शन यहाँ पर आपका मेरिट लिस्ट के आधार पर किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, सीधी भर्ती है, केवल मेरिट लिस्ट के आधार पर ही आपका सिलेक्शन किया जाएगा।
कि आप इस भर्ती में रिक्रूट हो जाओगे या नहीं। इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर बात की जाए तो आवेदन करने की स्टार्टिंग डेट इस भर्ती पर थी 11 मार्च 2019, वहीं आवेदन करने की लास्ट डेट है 15 अप्रैल 2019। अब हम आपको बता दें कि कैसे आप इस भर्ती पर आवेदन कर सकते हो। तो सबसे पहले कैंडिडेट्स को बिहार टेक्निकल सर्विस कमीशन की ऑफिशियल वेबसाइट को लॉग ऑन कर लेना है, जो कि है pariksha.nic.in। इस वेबसाइट पर जाकर आपको इस भर्ती से रिलेटेड ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करना है। ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करने के बाद आपको पूरी डिटेल उसमें से रीड करनी है। पूरी डिटेल केयरफुली रीड करने के बाद आप सिंपली इस भर्ती पर भी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। अब हम आपको 6th यानी कि लास्ट नंबर की जॉब के बारे में बता दें, जो निकली है Tamil Nadu generation and distribution corporation limited के अंदर। पोस्ट का नाम है यहाँ पर गैंगमैन ट्रेनी। टोटल वैकेंसीज यहाँ पर 5000 है, जिनके लिए आप आवेदन कर सकते हो। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन बहुत ज़्यादा नहीं है, कैंडिडेट का कम से कम 5वीं क्लास पास होना जरूरी है किसी वेल रिकॉग्नाइज स्कूल से। एज लिमिट यहाँ पर आपकी 18 से 40 साल रखी गई है। सैलरी आपको रुपये 15,000 पर मंथ के हिसाब से प्रोवाइड करा दी जाएगी। एप्लीकेशन फीस की अगर बात की जाए तो वो यहाँ पर भी आप कैटेगरी वाइज जमा करा सकते हो, जैसे कि जनरल और ओबीसी कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए 1000 रुपये आवेदन शुल्क है। वहीं एससी एसटी और पीडब्ल्यूडी कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए केवल 500 रुपये आवेदन शुल्क है। ये आवेदन शुल्क आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग या फिर ऑफलाइन मोड से चालान फॉर्म के माध्यम से जमा करा सकते हो। सिलेक्शन यहाँ पर आपका फिजिकल टेस्ट और रिटन टेस्ट के माध्यम से किया जाएगा। डेट्स की अगर इस भर्ती की बात की जाए तो आवेदन करने की स्टार्टिंग डेट 22 मार्च 2019 है। वहीं बात अगर लास्ट डेट की की जाए तो 22 अप्रैल 2019 है। 22 अप्रैल 2019 के बाद आपके एप्लीकेशन फॉर्म इस भर्ती पर मान्य नहीं होंगे। अब हम आपको बता दें कि कैसे आप इस भर्ती पर आवेदन कर सकते हो। तो सबसे पहले कैंडिडेट्स को Tamil Nadu generation and distribution corporation limited की ऑफिशियल वेबसाइट को लॉग ऑन कर लेना है, जो कि है www.tangedco.gov.in। इस वेबसाइट को लॉग ऑन करने के बाद आपको इस भर्ती से रिलेटेड ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करना है। ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को डाउनलोड करने के बाद आपको इस भर्ती से रिलेटेड पूरी डिटेल उसमें से केयरफुली रीड कर लेनी है। पूरी डिटेल केयरफुली रीड करने के बाद आप सिंपली इस भर्ती पर भी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। इसके बाद भी दोस्तों अगर आपको इन भर्तियों के बारे में और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आपको हमारी वेबसाइट के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, जहां पर जाकर आप डायरेक्टली इन भर्तियों के ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट ओपन करके पूरी डिटेल उनमें से रीड कर सकते हो। प्लस आपको वहीं पर अप्लाई ऑनलाइन के लिंक भी दिए गए हैं, जिनके माध्यम से आप लास्ट डेट से पहले पहले इन भर्तियों पर सिंपली ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलना। साथ ही साथ दोस्तों अगर अब भी आपके मन में इन भर्तियों से रिलेटेड कोई क्वेश्चन या क्वेरी है तो आप हमें कमेंट के जरिए पूछ सकते हो। और अंत में दोस्तों हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि हम डेली बेसिस पे आपके लिए ऐसी ही बिग रिक्रूटमेंट के अपडेट्स अपने इस चैनल पर अपलोड करते हैं।